उत्तर प्रदेश की दस विधानसभा सीटों के लिए उपचुनाव होने हैं। भले ही उपचुनाव की तारीखों का ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन सूबे का सियासी पारा चरम पर है। बीजेपी की ओर से सीएम योगी ने कमान संभाल रखी है, वहीं विपक्ष भी कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ रहा है। उपचुनाव वाली कई सीटों पर सीएम योगी की जनसभाएं भी हो चुकी हैं। वहीं बसपा की एंट्री से मामला त्रिकोणीय बना हुआ है। आलम यह है कि बसपा सीसामऊ, मिल्कीपुर समेत कई जगहों पर उम्मीदवारों का ऐलान भी कर चुकी है। आइए जानते हैं वो पांच फैक्टर जिनकी वजह से बसपा चुनाव में डिसाइडिंग फैक्टर साबित हो सकती है। एक, जीतने से ज्यादा वजूद के लिए बसपा उपचुनाव में जीत से ज्यादा अपने वजूद के लिए उतर रही है। माना जा रहा है कि उपचुनाव में कई सीटों पर बसपा का साथ या बसपा का उम्मीदवार उतारना परिणाम बदलने वाला साबित हो सकता है। ऐसे में बसपा सिर्फ अपना वजूद दिखाने के लिए चुनाव में उतर रही है। दो, जीत से ज्यादा खुद को अलग साबित करना। बीते चुनावों में बसपा का रिजल्ट काफी ज्यादा बेकार रहा है और उस पर बीजेपी की बी टीम के आरोप भी लगते रहे हैं। ऐसे में बसपा उपचुनाव के जरिए जहां इस टैग को हटाने की कोशिश में जुटी है, वहीं दूसरी ओर लोगों के मूड को भी समझने की कोशिश की जा रही है। तीन, एन डी ए और I N D I A दोनों के लिए खतरा। राजनीतिक जानकार बताते हैं कि बसपा का उपचुनाव लड़ने का एन डी ए और इंडिया गठबंधन दोनों के लिए ही खतरा है। भले ही बसपा चुनाव लड़ रही है, लेकिन इसका नुकसान सभी दलों को होना है। वहीं जो वोटर बीजेपी से नाराज है, उसका फायदा भी बसपा को हो सकता है। चार, बिगड़ेगा बीजेपी और सपा का जातीय गणित। यूपी की राजनीति में जहां दलित वोट बैंक को लेकर बीजेपी और सपा के बीच कड़ी लड़ाई है, वहीं बसपा का उपचुनाव में उतरना खेल बिगाड़ेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि बसपा का कोर वोट बैंक जो सपा या बीजेपी की ओर बंटता है, वह अब फिर बहनजी के प्रत्याशियों पर भरोसा जताएगा। पांच, त्रिकोणीय हो सकती है लड़ाई। बसपा का जनाधार यूपी की कई सीटों या क्षेत्रों पर किसी से छिपा नहीं है। यह मुकाबला दिलचस्प होने के साथ ही चुनाव त्रिकोणीय हो सकता है। लिहाजा सपा और बीजेपी के कैंडिडेट को उन सीटों पर दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है।